कि अपने वीडियो में जानेंगे कि अपने व्लॉग वेबसाइट पर फ्री डूमेने में यूज करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए क्या इस पर एक्सेंस अकाउंट अप्रूवल मिलेगा और यह वेबसाइट रेंग होती ऐसे आप यूजर मुझे पूछते रहते हैं हमें ब्लॉग पर क्या लगा सकते हैं तो अगर आप ब्लॉग बनाने की सोच रहा हैं तो इस वीडियो को कांटीनिव कीएगा यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप बिल्कुल नहीं है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ में बताने का यह मकसद है कि मुझे टाइम नहीं मिलता है और जब भी हम वीडियो बनाते हैं रात के 12 बज़े के बादी बनाते हैं टाइम नहीं मिलता है क्योंकि यह मैं स्टूडेंट हूं उसके पास से ग्राफिक डीजानिंग वेब साइट बनाना इधर-दर काम रहता है वाट्सअ अपना उपेंट नहीं करते हैं और मैसे थोड़ा जल्दी नहीं देख पाते हैं तह तो आपको अच्छा नहीं लएगा तो यह समझा किजिए अगर आप एक समझदार होंगे तो समझ जिए होंगे कि मैं क्या करना चाहता हूं कोई बात नहीं यह आपको अच्छे से बताऊंगा इस वीडियो में कि आप अपने ब्लॉग वेबसाइट पर फिरी डॉमेन ने मिलेगा या नहीं तो बहुत ऐसी वेबसाइट है जो कि फिरी नॉम या फिर यहां पर देखिए एक डॉमेन है बाइट पर पूछते हैं डॉमेन अप्रोल मिलेगा नहीं बहुत जाद है यह जो कि ट्रेंडिंग में बहुत ऐसे कंपणिया जो कि फ्री डॉमेन नें देती है यहां पर देखिए यह जैसे पता नहीं कौन कौन से डट देती है आप देख सकते फ्रीन हैं मैं आपको सबसे एक सिंपल और सरल भासा में बताना चाहता हूं कि सबसे पहले आपको फ्री डॉमेन नहीं यूज करना बिल्कुल नहीं यूज करना चाहिए मैं आपको बता देता हूँ क्यों सबसे पहले तो इसका आउनर्शिप आप नहीं रहेंगे अगर आप बाय करेंगे तो भी ये कंपनी आपको बताना चाहता हूँ और कुछ ऐसे भी कंपनिया होती है थोड़ा सा मैं आपको बता दू जो सब डोमेन नियम देती यानि कि उसको उसके ही फायदा होते हैं कंपनी को ही फायदा होता है और जो फैसे फ्री डोमेन नियम देती है क्यों नहीं टाप लेटींड को देती है । यह सब डोमेनिम क्यों नहीं देती है आप सोचिए जड़ा सा तो मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं आप विल्कुल यूज ना करें फ्री डोमेनिम पर आपको एस्टियों में भी फर्क पड़ेगा आप सोचिए अगर गूगल में आप लिखते हैं पैसे कैसे कमा है तो से बहुत यह से यूजर जो क्रियेट कियोंगे आपको पता होगा कि आपकी वेफसाइट सर्च पर भी नहीं आता है यूजर ट्रस्ट भी नहीं करता है और अगर यहां पर फ्री डोमेन भी यूज कर लिए एक साल के लिए अगर आप अपनी वेफसाइट कराएंगे तो है तो कोई फायदा नहीं आप अभी से यूज किजिए और .com.com की जो रेंक है उसको कराएं अपने .com.info जो भी है लेना है ले करके रेंक कराएं टाप लेवल डोमेन को अब एक साल इसको चलाएंगे अगले साल दूसरे को चलाएंगे कोई फायदा नहीं आप मेहनत करते जाएंगे उसका फ़ल नहीं मिलेगा एक दिन आप बलागी तो कहने का यह मतलब फ्री डोमेन पे तो अगर आप पुछते हैं अकाउंट मिलेगा तो मिल जाता है ऐसे कोई बात नहीं है कि मतलब बहुत ऐसे जो कि मिल जाते हैं आज के टाइम में थोड़ा सा फ्री डोमेन से गूगल एडसेंस अपरूबल मुस्किल हो गया है क्योंकि आपको पता होगा कि टाप लेबल पर जल्दी मिल जाते हैं तो मैं यही कहूंगा कि टाप लेबल डोमेन ने में यूज कि यह डॉट इन डॉट इन्फो यह सब दो डाइटिसों में 500 सास्तों में मिल जाते हैं ऐसी वेबसाइट रेंग भी नहीं होती है आप मेहनत करते जाएंगे कोई फाइदा नहीं होगा उमीद करता हूँ कि आपको पता चल गया हो कि फ्री डोमेन ने में कभी यूज नहीं करना चाहिए और टाप लेबल ही यूज करना चाहिए आपकी वेबसाइट इस ते नहीं करी गूगल भी टाप लेबल डोमेन को ही सजेस्ट करता है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद